हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज आपके साथ एक और ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन है। ये आ, मतलब नेक डिज़ाइन कुछ ज़्यादा नहीं है, बहुत सिंपल तरीका है, लेकिन इसको मैं आपके साथ ये वीडियो जो शेयर कर रही हूँ इसमें आपको बताऊंगी कि जो लहंगे के ब्लाउज़ होते हैं नेट के, उनको किस तरीके से आप अस्तर के साथ अटैच करेंगे और अटैच करने के साथ साथ किस तरीके से आप उसको बकरम पे बिठा सकते हैं बहुत अच्छे से। तो ये देखिए, मैंने फ़िलहाल जो नाप लगाया है वो है जो उनको मतलब मेरे कस्टमर का लहंगा है, तो साढ़े सोलह इंच का मुझे इसमें लेंथ मैंने ली है, साढ़े पंद्रह इंच हम इनको तैयार करके देंगे। देखिए ऊपर से पाँच इंच लिया है और आर्महोल जो लिया है वो छः इंच का है। चेस्ट हमारा मतलब करीब साढ़े नौ इंच है और कमर थर्टी फाइव इंच की, साढ़े तैंतीस इंच की है, तो उसको हमने उसे फोर डिवाइडेड बाय फोर किया है प्लस प्लेट्स के। इस तरीके से हमने निशान लगाया। अभी हमने क्या किया है, और आपको एक चीज़ बताऊँ कि ये जो पल्ला है ना, ये फ्रंट का है, तो और बैक का पल्ले में बहुत डीप नेक था तो इसलिए उसको फ्रंट पे रख दिया गया है। और हमने इसको क्या किया है, इसका जो फ्रंट का है इसको बैक साइड लिया है। तो इस तरीके से मैंने इसको बनाया है। जिप का है, मतलब इसमें तो अक्सर जिप ही लगाई जाती है, तो वो चूँकि मैंने इसमें फ्रंट पे हुक ही लगाया है, तो इस तरीके से बनाया है। अभी आपको क्या करना है कि नेट का जो मैंने cutting कर लिया था अस्तर को रख के बक इस पे मतलब नेट पे, अभी आपको क्या करना है कि नेट का जो कपड़ा है उसको लेना है और बकरम के ऊपर रखना है। और बकरम के ऊपर रख के आपको इसके नेट के ऊपर से एक चौक से निशान लगा लेना है। और नेट के ऊपर से जब आप चौक चलाएंगे तो बहुत आसानी से वो नीचे भी पहुंच जाएगी बकरम के ऊपर। इस तरीके से आप ड्रॉ कर लीजिए। अभी हम इसको क्या करेंगे, जितना हमारा बकरम ये है इसको हम कट कर लेंगे और इसका जो पॉइंट है सेंटर वाला इसको पकड़ के हम इसको बराबर से फोल्ड करेंगे। यहाँ से अब क्या है, चूँकि ये चूँकि चौड़ा है इतना हम शोल्डर पे लेते नहीं हैं, नहीं तो ये हमारे शोल्डर से डाउन हो जाएगा। तो इसको क्या करेंगे, हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से भी हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे। और जितनी डीपनेस इसमें है उतनी ही लेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा डीप करेंगे तो एम्ब्रॉयडरी कट हो जाएगी। यहाँ से हम इस पर बराबर से बिठा देंगे। अभी आपको क्या करना है कि ऊपर की तरफ से जो हमने ढाई इंच पे निशान लगाया था वहाँ से आप लाइन खींचिएगा और हल्का सा यहाँ से आप थोड़ा सा इसकी विड्थ बढ़ा लीजिएगा, मतलब यहाँ से चौड़ाई बढ़ जाएगी। थोड़ा सा अंदर की तरफ लेते हुए कट करिएगा, क्योंकि ये हमने एकदम बराबर से लिया हुआ है। थोड़ा सा अंदर ले लेंगे हम, ताकि हमारे जब हम इसको बिठा लेंगे बकरम को तो हमारी एम्ब्रॉयडरी कहीं से भी कट ना हो, इसलिए ठीक है। और इधर से आपको क्या करना है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा बकरम लेते हुए कट कर लेना है।
ये देखिए इस तरीके से हमारा नेक कटिंग हो गई है। अभी हम इसको क्या करेंगे कि जो हमारा अस्तर का फैब्रिक है उस पर हम इसको पेस्ट कर लेंगे। इसको इस तरीके से रखिए आप इसको, और आप सबसे पहले क्या करिए, पिन लगा लीजिए। उसके बाद ऊपर की तरफ आपको पूरा पाँच इंच निशान लगाना है। पाँच इंच में ही दोनों पॉइंट इसके सेट होंगे, दोनों तरफ की जो नेक की डिज़ाइन इस तरीके से रख के, और पाँच इंच अंदर की तरफ लेते हुए यहाँ से आपको पिन लगा लेनी है। कभी भी नेक बनाइए तो ये हमेशा ध्यान रखिए, नहीं तो नेक फिर सही नहीं आता है। इस तरीके से कट कर दीजिए एक्स्ट्रा फैब्रिक। अभी हम हमेशा की तरह जैसे करते हैं, बस इसमें एक कच्ची सिलाई लगा दीजिए और बाकी जो एक्स्ट्रा बाहर की तरफ निकला हुआ है फैब्रिक उसकी तरफ, उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए आप एक सिलाई और लगा दीजिए। अभी हम इसका क्या करेंगे, इसमें इसको एकदम सेंटर से बराबर से मोड़ते हुए एक ट्रायंगल कट कर लेंगे ऊपर। उसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो आ, आपका जो फैब्रिक है, मेन फैब्रिक, उसकी एम्ब्रॉयडरी का जो फ्रंट एरिया है उसको अंदर की तरफ रखते हुए और अस्तर में जहाँ मार्क लगाया है वो अंदर की तरफ दोनों को रखते हुए आपको कमर से अटैच कर लेना है। तीन सिलाई में हमारा तैयार हो जाता है। एक सिलाई हम इसको जॉइंट में लगाएंगे, दूसरा सिलाई हम इसको इस तरीके से पलट लेंगे और अंदर की तरफ लग रखते हुए अस्तर की तरफ यहाँ से एक सिलाई लगा देंगे और एक सिलाई हमारी फिनिशिंग की लगेगी। ये देखिए इस तरीके से हम अब अभी हम क्या करेंगे, बराबर से फोल्ड कर देंगे और एकदम सेंटर लाइन बनाएंगे और दोनों सेंटर लाइन को अस्तर वाला हमारा नेक, यहाँ से आपको क्या करना है कि ये एक आपको पिन लेना है और एकदम मेन पॉइंट जो है हमारा यहाँ का अस्तर का और मतलब सॉरी कपड़े का, ब्लाउज़ का और जो हमारे बकरम के गले का, दोनों पिन को एकदम सेंटर से बिठा दीजिए यहाँ से और लगा के छोड़ दीजिए और बराबर से कपड़ा आपका इधर उधर नहीं भागेगा। और उसके बाद आप क्या करिए, फिर पिन लगा दीजिए चारों तरफ से। तो इस तरीके से करेंगे ना तो ये जो पॉइंट है आपका यहाँ नीचे की तरफ वो एकदम सही से आ जाएगा। सारी पिन लगाने के बाद हम इस पर एक फिनिशिंग वाली अंदर की तरफ एक सिलाई लगा लेंगे पहले। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि इसमें बकरम यूज़ नहीं करते, सीधा कट कर देते हैं। मैंने भी बनाया है पहले इस तरीके से, लेकिन चूँकि नेट है थोड़ा हार्डनेस आ जाएगी, नेक अच्छे से बैठेगा, इसलिए मैंने इसको इस तरीके से बनाया है। इसको देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देंगे। पहले मैंने चेक कर लिया कि मेरा सही से बैठा है कि नहीं नेक। ये देखिए अभी हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद एक फिनिशिंग वाली आप सिलाई लगा दीजिए। एकदम बराबर से बहुत अच्छा बन गया है नेक, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। ब्लाउज़ भी मेरा कंप्लीट हो गया है। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये फ्रंट मतलब बैक का नेक है, तैयार हो गया है। इसको फ्रंट में यूज़ करना था, लेकिन मैंने इसको बैक में यूज़ किया हुआ है। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आगे वाले नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.